Hello students, welcome to in my channel Smart Study. Students, आज हम Directorate of education की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 5 करेंगे, जो कि class 6 की है और सब्जेक्ट है sc। बेटा ये वर्कशीट 9 अक्टूबर 2020 की है, सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ। तो आइए शुरू करते हैं बच्चे आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले बच्चे प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet chapter 2, diversity and discrimination. Our country, India, is a country of many diversity because we have more than 1600 languages. We have various type of foods, celebrate different festivals and practice different reasons. देखो क्या कह रहा है बेटा यहाँ पे कि इंडिया में क्या है, बहुत बड़ी डाइवर्सिटी है, बहुत मैनी डाइवर्सिटीज़। क्यों? क्योंकि यहाँ पे 1600 से ज़्यादा लैंग्वेजेस बोली जाती है और इसके अलावा डिफरेंट टाइप का फूड है, फेस्टिवल्स हैं और रिलीजन्स है, डिफरेंट टाइप के यहाँ पे रिलीजन्स हैं। तो इंडिया एक ऐसी कंट्री है जहाँ पे आपको देखो, आप खुद अपने आसपास में देखेंगे आपको पंजाबी लोग भी मिलेंगे, आपको, अ, उर्दू लोग भी मिलेंगे जो उर्दू बोलते हैं, मोहम्मडन लोग मिलेंगे या इसके अलावा हरियाणवी लोग मिलेंगे। तो, अ, जो राजस्थान है, जो इंडिया है, वो एक ऐसी कंट्री है जहाँ पे क्या अलग-अलग टाइप के अलग-अलग जो रिलीजन्स के लोग हैं वो मिलकर एक साथ रहते हैं। तो आइए देखते हैं आगे क्या दिया गया है बेटा। At time we do not understand this diversity form certain opinion about some people. From, for example, the opinion that people in village are miser. देखो क्या कहते हैं कि अब हम इस डाइवर्सिटी को कई बार समझ नहीं पाते और हम अपना कुछ ओपिनियन पहले से ही बना लेते हैं, हम अपनी राय पहले से ही बना लेते हैं। जैसे कि the people in village are miser, कि जो गांव के लोग होते हैं वो कंजूस होते हैं। तो बेटा ये हमारी अपने तरीके से हमने खुद ने इस, अ, को बनाया है, ऐसा कुछ, अ, मतलब फैक्ट नहीं है ये कि जो, अ, विलेजर्स हैं वो क्या होते हैं, माइजर होते हैं, बट ये हमने अपनी थॉट के अकॉर्डिंग, अपने ही अकॉर्डिंग इसको बना लिया है। तो ऐसी जो बात है बेटा ये क्या है, ट्रुथ नहीं होता, सच नहीं होती है। ठीक है students, this type of opinion lead to prejudice about those people. अब हम क्या करते हैं बेटा, अपनी ही राय को, ओपिनियन को बना लेते हैं कि और हम वैसा ही फिर अपने माइंड में सेट कर लेते हैं। प्रेजुडाइज मीन्स टू जज अदर पीपल नेगेटिविटी, नेगेटिविटली some them as inferior. अब हम क्या करते हैं, जब ऐसे लोगों के लिए अपना ओपिनियन बना लेते हैं, प्रेजुडाइज कर लेते हैं, उसके बाद वो हमारे लिए क्या होता है, नेगेटिव हो जाता है। हम मोस्टली जो अनुमान लगाते हैं, जो ओपिनियन रखते हैं, वो क्या होता है, नेगेटिव होता है और वो क्या करता है, उनको इंफीरियर करता है, उनको हमें छोटा दिखाता है।
If we form an opinion that people spend very little time with family members in cities, this will be an example of prejudice. क्या कह रहा है कि जैसे कि ऐसा माना जाता है कि जो शहर में लोग रहते हैं, सिटी में लोग रहते हैं, उन वो अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ में कम टाइम बिताते हैं, बट ये क्या है, एक प्रेजुडाइस है। ऐसा एक्चुअल में सच नहीं है, लेकिन ये क्या है, एक प्रेजुडाइस की इसमें हमें हमने ऐसा अनुमान लगा लिया है। ठीक है स्टूडेंट, आइए नेक्स्ट देखते हैं क्या दिया गया है बेटा। Answer the following questions. Find out the different festivals celebrate and language spoke in India with the help of your family members and make a list of this. आपको क्या करना है, इंडिया में बेटा डिफरेंट टाइप के फेस्टिवल्स मनाए जाते हैं, डिफरेंट टाइप की लैंग्वेजेस बोली जाती है। तो आपको क्या करना है, डिफरेंट टाइप के फेस्टिवल की एक लिस्ट बनानी है और डिफरेंट टाइप के लैंग्वेज की एक लिस्ट बनानी है। तो मैं थोड़ी बहुत हेल्प कर देती हूँ, कुछ एक एग्जांपल दे देती हूँ, बट आप क्या करेंगे और ज़्यादा अपने आस पड़ोस में अपने पेरेंट्स से, अपने ब्रदर सिस्टर से पूछ कर फिर इसका आंसर करेंगे। तो आइए करते हैं बेटा इसका आंसर हम। तो देखते हैं, सबसे पहले है फेस्टिवल्स। तो देखिए कौन कौन से फेस्टिवल हम मनाते हैं, होली है ना, इसके अलावा दिवाली, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या होगा बेटा, बताइए, लोहड़ी। इसके अलावा नेक्स्ट देखो क्या होगा बेटा, ईद। ये सब फेस्टिवल इंडिया में मनाए जाते हैं। इसके अलावा ओनम। तो बेटा ये सारे जो फेस्टिवल हैं ये इंडिया में मनाए जाते हैं, ठीक है। आप और भी पता कीजिएगा, जैसे कि और क्या हो सकता है, देखो दुर्गा पूजा हो सकती है, गणेश पूजन हो सकता है, तो और भी बहुत सारे ऐसे फेस्टिवल्स हैं जो क्या मनाए जाते हैं, इंडिया में मनाए जाते हैं। तो आप उनके बारे में भी पता कीजिएगा और यहाँ पर लिखिएगा। आइए नेक्स्ट देखते हैं बेटा लैंग्वेजेस, कौन कौन सी लैंग्वेजेस बोली जाती है। तो बहुत सारी लैंग्वेजेस हमने अभी पढ़ा है कि सिक्सटीन हंड्रेड लैंग्वेजेस इंडिया में बोली जाती है। तो आप कुछ लैंग्वेजेस को यहाँ पे पता करके यहाँ पे लिखिए, मैं कुछ बता देती हूँ, बाकी आप खुद पता करके यहाँ पे लिखिएगा। तो जैसे कि देखो पंजाबी, ठीक है, इसके अलावा और कौन सी लैंग्वेज है बेटा, उर्दू, है ना, उर्दू भी बोली जाती है। नेक्स्ट बताइए कौन सी है बेटा, हिंदी। हिंदी तो बहुत बोली जाती है ना। इसके अलावा बताइए आप कौन सी लैंग्वेज बोलते हैं बेटा, वो भी यहाँ पे लिखिएगा। गुजराती, है ना, राजस्थानी भी लिख सकते हैं। हम यहाँ पे बहुत सारी लैंग्वेज है बेटा, तमिल लिख दो आप, मराठी लिख लो, कन्नड़ लिख लो, बहुत सारी लैंग्वेज है जो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। जैसे कि हम लिख लेते हैं मराठी, है ना। तो बेटा आप भी यहाँ पे और भी ज़्यादा लैंग्वेजेस ढूंढ कर यहाँ पे उनको पहचान कर यहाँ पे आप लिखिएगा कि कितनी ज़्यादा लैंग्वेज आप यहाँ पे लिख सकते हैं। तो आइए करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन।
देखिए क्या दिया गया है next question, read the following statement, that statement whatever these are example of prejudice और नोट। तो जो एग्जाम्पल दिया गया है वो प्रीजुडिस का है या नहीं है, हमें ये कंफर्म करना है। हमें ये स्टेटमेंट नहीं देखनी कि वो स्टेटमेंट सच है या नहीं है, क्या वो हमारा ओपिनियन है एक, सिर्फ हमें यही बात यहाँ पे समझनी है। पीपल, फर्स्ट देखिए, people in city are lazy. तो बेटा देखो ये तो क्या है, एक क्या है, सिर्फ प्रीजुडिस है, ये क्या है, एक प्रीजुडिस, तो हम इसको क्या लिख देंगे, यस। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, people in village do not care for their health. तो ये भी क्या है बेटा, प्रीजुडिस है, सिर्फ एक हमारा ओपिनियन है, एक्चुअल में ऐसा कुछ भी नहीं है। नंबर थर्ड देखिए, boys and girls are equal. तो बेटा ये तो क्या है, फैक्ट है, ये क्या है, फैक्ट है कि बॉय एंड गर्ल क्या है, इक्वल है, तो ये कोई भी प्रीजुडिस नहीं है। ठीक है, तो इसमें हम लिख देंगे नो। नेक्स्ट देखिए, foreigner can not be trusted. ये भी क्या है, हमने अपनी तरफ से इसको एक अनुमान लगाया है, एक ओपिनियन बनाया है, ये क्या है, प्रीजुडिस, तो हम इसको लिख देंगे yes. All English speaking peoples are intelligent. तो ये भी बेटा, ये भी क्या है, एक प्रीजुडिस है, इसमें कोई फैक्ट नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, यस। तो इसमें देखिए बेटा, फोर तो हैं जो ये first second third sorry fourth and fifth तो क्या होंगे, प्रीजुडिस होंगे, और जो थर्ड है वो क्या है, एक फैक्ट है कि बॉयज एंड गर्ल्स क्या है, इक्वल है। ठीक है बेटा, तो बेटा आज की आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। अपनी वर्कशीट बेटा कंप्लीट करके टीचर से चेक कराइए, और बच्चे जहाँ पे भी आपको कोई कंफ्यूजन होती है, कुछ समझ में नहीं आता है, आप नीचे कमेंट करिए, मुझे क्वेश्चंस पूछिए, और मैं पूरी पूरी कोशिश करूँगी कि आपके हर एक क्वेश्चन का आंसर कर सकूँ। तो बेटा आज की जो वर्कशीट है, हमने चैप्टर सेकंड स्टार्ट किया है। मैं एक बार फिर बता देती हूँ, हम चैप्टर फर्स्ट कर चुके हैं, यूनिवर्स का जो चैप्टर था वो हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब हमारा चैप्टर सेकंड स्टार्ट हुआ है, डाइवर्सिटी एंड डिस्क्रिमिनेशन। और बेटा जब भी आप ये वर्कशीट करते हैं तो आप प्लीज़ अपनी एनसीईआरटी को साथ में लेके बैठा कीजिए, जिससे क्या होगा, आपको और अच्छे से एक्सप्लेनेशन जो दी जा रही है वो और अच्छे से समझ आएगी। इस वर्कशीट को करने के बाद जितना चैप्टर आपको बुक में से मिलता है उसे ज़रूर रीड कीजिएगा, जिससे कि क्या होगा, आपको समझना और आसान हो जाएगा। और जैसे जैसे बेटा आपको वर्कशीट करवाई जा रही है, आप लोगों के लिए ये अच्छा रहेगा कि आप उसे साथ साथ में लर्न कर लें। ठीक है स्टूडेंट, तो बेटा आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए, और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.